मैं हूं डाइटिशियन नटाशा मोहन और आज मैं आप सबके लिए बड़ा ही एक्साइटिंग video लेकर आई हूं उस टॉपिक पे जिसके बारे में आप हमेशा कंफ्यूज रहते हैं, how to eat roti for weight loss and how many rotis to eat for weight loss. जितने भी roti लवर्स इस video को देख रहे हैं, अब उनकी सारी आशंका roti से जुड़ी हुई बिल्कुल क्लियर होने वाली है, क्योंकि वो हमेशा कंफ्यूज रहते हैं कि roti खाएं तो कितनी खाएं या फिर roti को कंप्लीटली गिव अप कर दे अगर उनको अपना वेट लॉस करना है। तो आज के video में roti से जुड़ी सारी जानकारी, कब खानी है, कितनी खानी है, कैसे बनानी है, उसका बेनिफिट कैसे लेना है अगर आपको अपना वेट लॉस करना है, ये सब और बहुत कुछ, और एक सुपर roti की रेसिपी भी दूंगी आपको जिसको खा के आपका वेट लॉस पक्का होगा। तो इस video में अंत तक जुड़े रहिएगा। अगर roti की बात करें तो सही मायने ये नॉर्थ इंडिया की शान है, क्योंकि ये सारे नॉर्थ इंडियंस का स्टेपल फूड है। और अगर साउथ इंडिया की तरफ जाएं तो ज़्यादातर लोग चावल खाना ही पसंद करते हैं। और अगर वेस्टर्न कंट्रीज की तरफ देखा जाए तो ज़्यादातर वहाँ पे पिज्ज़ाज, पास्ताज, ब्रेड्स का चलन है। तो इसका ये मतलब हुआ कि अगर आप परमानेंट और सस्टेनेबल वेट लॉस चाहते हैं तो आपको अपना स्टेपल फूड या फिर अपना कंफर्ट फूड खाना ही पड़ेगा, क्योंकि अगर आप फैट डाइट्स के चलते इन सब चीज़ों को गिव अप कर देंगे तो डेफिनेटली बाद में जब आप खाना शुरू करेंगे तो वेट पुट ऑन हो जाएगा। और गिव अप करने की ज़रूरत ही क्या है, क्योंकि आज इस video में मैं सारे मिथ्स को बस्ट करके आप लोगों को बताऊंगी कि एग्जैक्टली roti के क्या फ़ायदे हैं और क्या नुकसान है। दोस्तों, एक roti में होती है तकरीबन 80 कैलोरीज और एक roti का साइज वो जैसे कि 5 या 6 इंच रफली आपके हाथ के साइज का। लेकिन जो लोग सोच रहे हैं कि जितनी भी बड़ी roti खा लो कैलोरीज तो 80 ही रहेंगी, वो गलत सोच रहे हैं। roti का साइज 80 कैलोरीज है, रोटा का नहीं, तो ध्यान रखिएगा। और हाँ, हर roti के अंदर जीआई इंडेक्स करके एक मार्किंग होती है जिसको ग्लाइसीमिक इंडेक्स कहा जाता है, जिससे पता लगता है कि इसको खाने के बाद आपकी बॉडी में शुगर लेवल्स कितनी जल्दी स्पाइक होंगे। तो अगर जल्दी स्पाइक होंगे इसका मतलब वो आपके लिए अच्छा नहीं है। तो 0 से लेके 100 की गिनती में roti का जीआई इंडेक्स है 62, यानी कि 62। 50 से नीचे नीचे जितने भी खाने हैं वो आपकी सेहत के लिए बहुत अच्छे हैं, वेरी गुड। लेकिन 50 और 55 से बढ़ते ही वो थोड़ा बहुत हानिकारक होने लगते हैं। इसका मतलब roti की तो 62 है, क्या वो इतनी ज़्यादा हानिकारक है? बिल्कुल भी नहीं। जो हम नॉर्मल गेहूं की roti खाते हैं उसमें एक बड़ी ही इंपॉर्टेंट चीज़ है जो हम लोग भूल जाते हैं, उसमें है उसका छिलका यानी कि हस्क, जिसको चोकर कहा जाता है। हम तो बस जल्दबाजी में जल्दी से उसको छान के अच्छा स्मूथ सा आटा बना के खा लेते हैं, लेकिन जो छना हुआ चोकर होता है आपको पता है उसके कितने सारे फायदे हैं। उसको अगर आप अपनी roti में मिलाएंगे तो झट आपकी roti का जीआई इंडेक्स हो जाएगा 55, जो कि है सेफ लिमिट, आप लोग आराम से खा सकते हैं। लेकिन एक गड़बड़ होती है, बिल्कुल जेल की roti की तरह लगती है, एकदम सख्त और कड़क।
तो आज यही तो मैं आप लोग को बताने आई हूँ कि अपनी रेगुलर घर की roti को और कैसे ज़्यादा पौष्टिक बनाया जाए, हेल्दी बनाया जाए, टेस्टी बनाया जाए, जिससे आपका वेट लॉस भी हो। अरे अरे अरे, इसका मतलब हमारी नॉर्मल गेहूं की roti में कोई पोषण ही नहीं है, इसको हम इतने सालों से खा रहे हैं, तो फिर उसका क्या फायदा हुआ? बहुत फायदेमंद है, क्योंकि एक roti के अंदर होता है 15 ग्राम कार्बोहाइड्रेट, साथ में 3 ग्राम प्रोटीन और 3 ग्राम फाइबर और फैट सिर्फ 0.4 ग्राम्स। और इसके अंदर बेहद अच्छे खासे एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स भी पाए जाते हैं, जैसे कि कॉपर, कैल्शियम, जिंक, मैग्नीशियम, बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। लेकिन जिन लोगों को वेट लॉस नहीं करना वो तो आराम से जी भर के खा सकते हैं। दोस्तों, अब ये बात तो किसी से छुपी नहीं है कि जो roti होती है वो एक कार्बोहाइड्रेट डेंस फूड है। इसमें सबसे ज़्यादा मात्रा में कार्बोहाइड्रेट्स ही पाया जाता है। तो जिन लोगों को मान लीजिए अगर 1200 कैलोरी की डाइट फॉलो करनी है, जिसमें से 700-800 कैलोरीज तो कार्बोहाइड्रेट से ही आएंगी, तो क्या वो अनगिनत roti खा के पतले हो सकते हैं? बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि कार्बोहाइड्रेट्स के और भी बहुत सारे सोर्सेज होते हैं जो आप अपनी डेली रूटीन में लेते रहते हैं, जिनको अक्सर आप काउंट करना भूल जाते हैं। आपको सिर्फ roti as a source of carbohydrate दिखती है, लेकिन फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स में भी कार्बोहाइड्रेट्स होती हैं। क्योंकि वेट लॉस थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस है, मैं आसानी से आपको समझाती हूँ। जब हम कोई भी खाना खाते हैं तो हमारा शरीर उसको एक्सेप्ट करते ही उसको चार भाग में डिवाइड कर देता है, कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन, फैट्स और फाइबर में। और जो हमें roti से कार्बोहाइड्रेट मिल रहा है, मान लीजिए दिन में 8 या 9 roti आप लोग खा रहे हैं, तो जितना भी कार्बोहाइड्रेट है सब आपके एनर्जी कंजम्पशन के लिए यूज होता है। और भी जितना भी आप खाना खा रहे हैं जिसके अंदर कार्बोहाइड्रेट्स है वो भी सब एनर्जी में जाएगा। लेकिन अगर आप इतनी एक्टिविटी नहीं कर रहे हैं, उस एनर्जी को कंज्यूम ही नहीं कर रहे हैं, तो वो आपकी बॉडी में एज ग्लाइकोजन रिजर्व स्टोर हो जाएगा और बढ़ते बढ़ते फैट का रूप ले लेगा। नहीं तो आपको न्यूट्रिएंट डेफिशिएंसी के चलते या तो हेडेक होता रहेगा, या फिर लेथार्जी और लेजीनेस फील होता रहेगा, या फिर आपका हेयर फॉल होगा, स्किन का लस्टर चला जाएगा, बहुत सारी प्रॉब्लम्स होंगी। इसीलिए अपने डेली एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स को ध्यान में रखते हुए आपको अपना मील प्लान बनाना चाहिए। लेकिन इस मील प्लान में वेट लॉस के लिए roti खाएं तो कितनी खाएं? तो जो लोग 1200 कैलोरी की डाइट फॉलो करते हैं वेट लॉस के लिए, वो पूरे दिन में 2 से 3 roti खा सकते हैं। और जो लोग 1500 कैलोरी की डाइट फॉलो करते हैं वेट लॉस के लिए, वो पूरे दिन में 4 से 5 roti ले सकते हैं। लेकिन जो लोग 1800 कैलोरी की डाइट फॉलो करते हैं, खास करके जो लड़के हैं, वो मैक्सिमम 6 roti तक खा सकते हैं, उससे ज्यादा नहीं।
अब आपको ये तो पता लग गया कि कितनी roti खानी है, लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि राइट टाइम क्या है roti को खाने का, अगर आपको अच्छे से वेट लॉस रिजल्ट्स चाहिए। दोस्तों, मैं तो आपको यही एडवाइस करूंगी कि roti को अगर आप रात को बहुत लेट खाना खाते हैं तो अवॉइड करिएगा। शाम का समय ऐसा होता है कि नेचुरली हमारे बॉडी के जितने भी इंटरनल ऑर्गन्स हैं उनका प्रोसेस स्लो डाउन हो जाता है। हमारे शरीर को एनर्जी गिविंग फूड्स की जरूरत ही नहीं है, जो कि मेनली कार्बोहाइड्रेट से आता है। इसलिए आपने सुना होगा कि अगर जिम जा रहे हैं तो जल्दी से एक हाई कार्ब स्नैक ले लीजिए, क्योंकि उसी से आपकी बॉडी को और एनर्जी मिलेगी और अच्छा वर्कआउट करने के लिए। लेकिन रात को तो हमारे शरीर को एनर्जी की जरूरत ही नहीं है, ये तो ऑलमोस्ट अब रेस्ट एंड रिटायर मोड में जा रहा है। तो डेफिनेटली अगर आप roti को रात को नहीं लेंगे तो बहुत सारा फायदा मिलेगा। लेकिन मैं कार्ब्स अवॉइड करने के लिए नहीं कह रही हूँ। जी हाँ, I would prophesize the low carb diet अगर आप सात बजे के बाद खाना खाते हैं, क्योंकि ये डाइजेशन में भी इजी रहेगा, आपका मेटाबॉलिज्म तीव्र गति से आपके खाने को डाइजेस्ट भी कर पाएगा और तो और उसको ब्रेक डाउन करते हुए जल्दी से आपके वेट लॉस में हेल्प भी मिलेगी। तो जो लोग रात को लेट खाना खाते हैं उनको मेरी यही एडवाइस रहेगी कि रात को roti अवॉइड करें, लेकिन अगर अवॉइड नहीं होती तो ज़्यादा से ज़्यादा एक roti तक ले सकते हैं। दोस्तों, अक्सर आपने सुना होगा कि जिन लोगों को क्विक वेट लॉस चाहिए वो सबसे पहले ग्लूटेन फ्री डाइट का सहारा लेते हैं। उनको लगता है कि जो roti के अंदर एक प्रोटीन पाई जाती है जिसका नाम है ग्लूटेन, उसी की वजह से उनका वेट लॉस नहीं हो पा रहा है। इनफैक्ट roti छोड़ के कोई अच्छे से वेट लॉस नहीं कर पाता। मेरे पास जितने क्लाइंट्स आते हैं जो इन फैट डाइट्स के चलते अपनी मनपसंद roti नहीं खा पाते, वो सब तरस जाते हैं roti खाने के लिए। तो अगर आप ग्लूटेन से एलर्जिक हैं तब भी आप उसको गिव अप कीजिए, वरना वेट लॉस के लिए ग्लूटेन गिव अप करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब मैं आपको बताती हूँ अपनी उस सुपर roti की रेसिपी, जिसको डेफिनेटली अगर आप लोग ट्राई करेंगे तो बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे वेट लॉस के लिए। तो दोस्तों, ये जो सुपर roti है ये बहुत ही फायदेमंद है, खास करके उन लोगों के लिए जिनको डायबिटीज है, कोलेस्ट्रॉल है, पीसीओएस है या फिर थायराइड की प्रॉब्लम है, क्योंकि इस roti के अंदर सारा का सारा पोषण मौजूद है। मैं आपको बताऊंगी इस roti को बनाने के लिए आटा किस प्रकार से आपको इस्तेमाल करना है। इस roti को बनाने के लिए हम सबसे पहले लेंगे नॉर्मल गेहूं का आटा तकरीबन 20%, फिर हम डालेंगे उसके अंदर ब्रान यानी कि चोकर का आटा अगेन 20%, तो ये तो हो गया 40%। अब हम इसके अंदर 40% तक मिलाएंगे ओट्स का आटा। जो नॉर्मल ओट्स अवेलेबल होते हैं मार्केट में, उसको ड्राई रोस्ट करके ग्राइंड करके एक पाउडर के फॉर्म में बना के इसके अंदर ऐड करेंगे। और जो बाकी का 20% बचा है उसमें हम मिलाएंगे बेसन। ये एक बहुत ही हेल्दी मिक्सचर है जो आप लोगों को एक कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट प्रदान करते हुए आपकी डाइजेशन को भी फास्ट करेगा, मेटाबॉलिज्म को भी आपका इतना अच्छा कर देगा कि आपको सारा खाना पचना शुरू हो जाएगा।
और सबसे बड़ा इसका ये फ़ायदा होगा कि इसके अंदर फाइबर की भी मात्रा अच्छी है, प्रोटीन की भी मात्रा अच्छी खासी है। और अगर आप चाहें अपनी roti को और ज़्यादा इनरिचिंग बनाने के लिए इसके अंदर थोड़े से नेचुरल हर्ब्स भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि अजवाइन, जीरा या फिर साबुत धनिया। इनको रोस्ट करके एक पाउडर फॉर्म में बना के रख लीजिए। बस जब भी roti बनाए एक चुटकी भर ऐड कर दीजिए और बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और अगर आप इसको और भी ज़्यादा न्यूट्रिएंट डेंस बनाना चाहें तो कभी-कभी इसके अंदर फ्लैक्स सीड्स पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, तकरीबन आधा चम्मच तक। और अगर आप चाहते हैं कि इस roti में वैरायटी चाहिए, डिफरेंट डिफरेंट तरह के आपको ऑप्शंस चाहिए, तो जो गेहूं का आटा और जो हस्क यानी कि चोकर है, उन दोनों का कॉम्बिनेशन मिला के आप रिप्लेस कर सकते हैं, या तो रागी से, ज्वार से, बाजरा से, कोई भी और मिलेट का इस्तेमाल कर लीजिए, उनका आटा लेके आप इस roti को एज इट इज़ बना सकते हैं। जाते जाते एक बहुत इंपॉर्टेंट टिप, जो लोग समझते हैं कि सिर्फ roti ही खाएंगे और कोई चीज़ ज़रूरी नहीं है साथ में, roti इतनी सारी खाते हैं लेकिन दाल या फिर सब्जी एक छोटी कटोरी, थोड़ा सा आपने इस साइकोलॉजी को चेंज करिए। roti अगर लेनी है तो एक से दो तक नियमित रखिए। पहले शुरुआत कीजिए खाने की, एक प्लेट भर के सलाद खाइए, फिर उसके साथ में एक कटोरी दाल, दही और सब्जी का भर के लीजिए। फिर देखिए अगर आपको और भूख लग रही है कि नहीं। और हाँ, बड़ी बड़ी बाइट्स लेना नॉट अलाउड। अगर roti खाना है तो धीरे धीरे चबा चबा के आराम से खाइए। तो अगर आप इन सभी टिप्स को फॉलो करेंगे तो ज़रूर आपका वेट लॉस होगा, वो भी roti खा के। उम्मीद करती हूँ आपको आज का video बेहद पसंद आया होगा और आपने बहुत कुछ सीखा भी होगा। तो जल्दी से मुझे कमेंट करके बता दीजिए अगर आपके पास इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चंस हैं। मेरे इस video को लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब और हाँ, नोटिफिकेशन बेल दबाना ना भूलें। I'll see you soon with many, many more exciting videos. Until then, take care.